सेशन में जो मैंने रूट वर्ड चूज किया है वो है EU, यानी कि इसको बोलेंगे कैसे, यू बोलेंगे। जब EU लिखा हुआ तो ई साइलेंट हो जाता है, यू बोला जाता है, और जब यू बोला जाएगा तो EU में कॉन्सोनेंट साउंड होता है। ऐसे में अगर आर्टिकल ए एन में से चुनाव करना हो तो आर्टिकल कौन सा लगाया जाता है, ए एन में से ए लगाया जाता है। कौन सा आर्टिकल लगाया जाता है, ए। तो EU root word का मीनिंग क्या होता है, गुड, प्लीजेंट, जो कुछ भी अच्छा है, सुखद है, खुशनुमा है, चाहे वो स्वाद हो, चाहे वो आवाज हो, समझ रहे हैं, जो कुछ भी सुखद हो, जो कुछ भी अच्छा लगे एक तरीके से, जो प्लीजेंट हो, उसे ही बोलते हैं EU। अब पहला वर्ड इससे बनता है यूफेमिज्म। यूफेमिज्म एक नाउन है, आप देख सकते हैं। यूफेमिज्म का एक मीनिंग तो चापलूसी करना भी होता है, अदरवाइज यूफेमिज्म का मतलब होता है जब ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करना जो विनम्र हो एक तरीके से। मतलब जैसे आप किसी की आलोचना भी कर रहे हो तो उन शब्दों से ना करें कि जिससे व्यक्ति को लगे कि ये मेरी आलोचना कर रहा है या मुझे नीचा दिखा रहा है, बल्कि आप उन शब्दों से आलोचना करें जिससे व्यक्ति को लगे कि शायद मुझमें कोई कमी है तो मेरा मित्र बनके ये व्यक्ति मुझे जो है एक सही ज्ञान दे रहा है कि मुझे इस तरीके से अपने आप को सुधारना चाहिए। जैसे एक, अ, डांस रियलिटी शो आता है सुपर डांसर, उसमें जब कंटेस्टेंट को, छोटे-छोटे बच्चों को एलिमिनेट किया जाता है तो जजेस ये नहीं बोलते कि हम आपको शो से निकाल रहे हैं, हाँ, एलिमिनेट कर रहे हैं, खदेड़ रहे हैं, भगा रहे हैं। सोचिए अगर कहें कि हम निकाल रहे हैं आपको शो से, भगा रहे हैं, खदेड़ रहे हैं, तो कितने सख्त शब्द हो गए। वो इसकी जगह पर बोलते हैं कि हम आपको घर भेज रहे हैं रिवीजन करने के लिए, आप अच्छे से होमवर्क करिए, रिवीजन करिए और फिर से वापस आ जाइए। तो ये एक पोलाइट एक्सप्रेशन हो गया ना। यूफेमिज्म का यही मतलब होता है कि आप कुछ भी शॉकिंग ना बोलें, हो चीजें शॉकिंग ही, लेकिन वो शॉकिंग लगे ना कहीं से, समझ रहे हैं। देखिए, पोलाइट वर्ड्स और expression that you use instead of a more direct one to avoid shocking or upsetting someone, है ना। उन शब्दों का इस्तेमाल करना जिनसे कोई व्यक्ति शॉक में चला जाए, दुखी हो जाए, गुस्से में आ जाए, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल ना करके उन शब्दों का इस्तेमाल करना जिससे व्यक्ति को इस प्रकार से ठेस ना पहुंचे। ये देखिए द टर्म अर्ली रिटायरमेंट, आप समझ रहे हैं आज के समय में जब एम्प्लॉयज को नौकरी से हटाया जा रहा है तो उन्हें ये नहीं बोला जा रहा है कि उन्हें नौकरी से निकाला जा रहा है, बल्कि ये कहा जा रहा है कि उन्हें अर्ली रिटायरमेंट दिया जा रहा है। रिटायरमेंट तो अच्छी चीज़ है, हर एम्प्लॉय चाहता है कि एक समय के बाद उसका रिटायरमेंट हो, वो रिटायर करे जॉब से, उसका ना उसका बढ़िया से विदाई समारोह हो। तो अगर समय पे रिटायर किया जाए और उससे पहले अगर रिटायर किया जाए और कहा जाए कि तुम्हें खदेड़ा जा रहा है क्योंकि तुम बेकार हो चुके हो, किसी काम के नहीं हो, तो वो अच्छा लगेगा? नहीं अच्छा लगेगा। तो उसकी जगह पर ये कह दिया जाता है कि अर्ली रिटायरमेंट आपको दिया जा रहा है, ठीक है, आप समय से पहले ही जाइए, मौज करिए, घर पे बैठिए, परिवार वालों को समय दीजिए, मतलब पोलाइट वर्ड्स का यूज किया जा रहा है। Is euphemism for redundancy nowadays. Redundancy का मतलब होता है जब एक तरीके से काम की जरूरत नहीं है या काम करने वाले व्यक्ति की जरूरत नहीं है। अब ध्यान से देखिएगा, जो मैंने मेहनत की है आपको यूफेमिज्म को समझाने में, उसका बेनिफिट आप उठाएंगे इधर यूफेमिस्टिक में। यूफेमिज्म का ही मीनिंग यूफेमिस्टिक में है। अब देखिए ना ध्यान से, स्पेलिंग पूरी की पूरी मैच कर रही है। यूफेमिज्म नाउन है, यूफेमिस्टिक आईसी पे रुका है तो ये एडजेक्टिव है। जैसे ऑप्टिमिस्टिक होता है, रियलिस्टिक होता है, ऑथेंटिक होता है, आईसी पे रुकते हैं तो वो सब के सब एडजेक्टिव हो गए। तो यूफेमिस्टिक एक एडजेक्टिव है। जो मीनिंग मैंने यूफेमिज्म में बताया था वही इसका मीनिंग है। पढ़िए, euphemistic language uses polite words and expressions to avoid shocking or upsetting people. वही बात जो मैंने यूफेमिज्म में बताई थी। यूफेमिस्टिक लैंग्वेज ऐसी लैंग्वेज है जिसमें, अ, कोमल शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, पोलाइट वर्ड्स का यूज किया जाता है। ये देखिए, please leave me alone is an euphemistic way to ask somebody to leave a place. जब आप किसी से कहते हैं कि यहां से जाओ, एक तरीका होता है कि भागो यहां से, है ना, एक तरीका होता है सीधे सीधे आप बोले गेट आउट। अब सोचिए गेट आउट कितना स्ट्रॉन्ग वर्ड है, और उसकी जगह अगर आप बोलते हैं प्लीज लीव मी अलोन, तो आप कह यही रहे हैं कि आप जाओ यहां से, गेट आउट। लेकिन आप गेट आउट ना बोल करके क्या बोल रहे हैं, please leave me alone. Please word का भी आपने इस्तेमाल कर दिया, तो ये एक यूफेमिस्टिक टोन ही तो है एक तरीके से। ये देखिए, you should have better address these elderly people by using euphemistic term senior citizens rather calling them old people. आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं कि जो वृद्ध लोग हैं उन्हें हम बुढ़े नहीं बोलते, उन्हें हम सीनियर सिटीजन्स बोलते हैं। अगर हम बूढ़े बोले, बुढ़े बोले, तो वो एक तरीके से सख्त शब्द हो गए ना, ओल्ड एज पीपल।
तो ओल्ड पीपल ना बोल करके हम उन्हें कैसे एड्रेस करते हैं? सीनियर सिटीजन्स बोलते हैं। तो सीनियर सिटीजन्स एक यूफेमिस्टिक पेयर है ना, यूफेमिस्टिक अप्रोच है बूढ़े लोगों को एड्रेस करने के लिए। तो मुझे उम्मीद है आपको यूफेमिज्म, यूफेमिस्टिक का मीनिंग जरूर समझ में आया होगा। अब देखिए ये जो वर्ड आपके सामने लिखा वो यूफेमिस्ट, ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में इस्तेमाल होता है, एक चापलूस को कहा जाता है। अच्छा, एक चीज आपने गौर करी थी वो ये कि जो EU Root Word है वो दिख रहा था आपको सब जगह, और साथ ही साथ मीनिंग जो है वो खुशी वाला ही तो बन रहा था, जिसमें आप किसी की तारीफ करें, थोड़ा सा पोलाइट होकर के बात करें, है ना। अब चापलूस व्यक्ति किसी की निंदा तो करेगा नहीं, किसी की तारीफ ही करेगा। अब अगला वर्ड है यूजेनिक्स। यूजेनिक्स साइंस से रिलेट करता है, बायोलॉजी से रिलेट करता है। ध्यान से देखिए, इसमें जेन आपको दिख रहा है, जेन बनता है, जेन से ही बनता है जनरेशन, जनरेशन जेन से ही बनता है जीन, जीन से ही प्रजाति बनती है। यूजेनिक्स बायोलॉजी का वो डिवीजन है जिसमें इस चीज को स्टडी किया जाता है कि ह्यूमन रेस को कैसे बेहतर बनाया जाए, मानव नस्ल को कैसे बेहतर बनाया जाए। ये देखिए, जेन, नस्ल, प्रजाति, EU मतलब उसे अच्छा बनाना है। The study of methods to improve the human race by carefully, कहाँ गया, by carefully selecting parents capable of producing children with great minds. Eugenics में इन्हीं बातों का ध्यान दिया जाता है कि आने वाली नस्ल को बेहतर कैसे बनाया जाए। याद रखिएगा, ये जो वर्ड मैं पढ़ाने जा रहा हूं यूलॉजी, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। हाँ, यूलॉजी प्रशंसा करना, किसी की तारीफ करना। देखिए यूफेमिस्ट में भी तारीफ की जाती पर ये चापलूस व्यक्ति है। यूलॉजी में जेन्युइन तारीफ की जाती है, कोई व्यक्ति वास्तव में काबिल होता है जिसके चलते उसकी तारीफ की जाती। पर प्रायः आप जानते हैं कि हम किसी व्यक्ति को रिकॉग्नाइज करने में अक्सर बहुत लंबा समय लगा देते हैं। जैसे हमारे देश में लोगों को ये जो सिविलियन अवार्ड्स हैं, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म भूषण और भारत रत्न, ये अक्सर तब दिए जाते हैं जब उनकी मौत हो चुकी होती है। पोस्थुमसली बहुत मिलते हैं ये अवार्ड्स, तो अक्सर हम बहुत लेट कर देते हैं किसी की योग्यता को पहचानने में। तो यूलॉजी में भी अक्सर यही होता है कि हम किसी व्यक्ति की प्रशंसा करते हैं, तारीफ करते हैं, लेकिन अक्सर तब जब उसकी फ्यूनरल सेरेमनी हो, मतलब उसकी मौत हो चुकी हो, तब हम बोलते हैं कि वो बड़े अच्छे थे एक तरीके से। A speech in which you praise someone or something very much, especially at their funeral ceremony. किसी की तारीफ करना खास तौर पे तब जब उसकी मौत हो चुकी हो।
The distinguished people, distinguished बोलते हैं योग्य लोगों को जो अपनी अपनी फील्ड में काबिल हों। Attending the funeral delivered eulogies in praise of the late social activist. बहुत ही योग्य लोगों ने उस फ्यूनरल सेरेमनी को अटेंड किया था और उसमें उन्होंने उस दिवंगत सोशल एक्टिविस्ट की तारीफ में बहुत सारी बातें कही थी, यूलॉजीज डिलीवर की थी। भाषण जब हम देते हैं, देखिए स्पीच लिखा है ना, तो ये भाषण हुआ, और भाषण हमेशा जब दिया जाता है तो उसे डिलीवर ही किया जाता है, स्पीच को हमेशा डिलीवर किया जाता है। अब यूफोरिया, यूफोरिया का मतलब होता है बहुत खुशी, अत्यधिक खुशी, इतनी खुशी कि जैसे आप सातवें आसमान पे चले गए हों। आप ध्यान से देखिए, EU Root Word से वही वर्ड्स बन रहे हैं जो अच्छे हैं ना, खराब तो नहीं बन रहे ना। तो यूफोरिया, यूफोरिया का क्या मतलब होता है? जब बहुत ज्यादा आप एक प्रकार से खुश हो, सातवें आसमान पे हो। जैसे अभी देखिए चुनाव चल रहे हैं, 29 को लास्ट फेज हो जाएगा इलेक्शन का, फिर सेकंड को रिजल्ट्स आने हैं। रिजल्ट्स आने पर जो जो कैंडिडेट्स जीतेंगे वो और उनके घर वाले इसी स्टेट में जाएंगे। यूफोरिया, हाँ, उनके जो फैंस है वो यूफोरिया में ही होंगे एक तरीके से, बहुत खुश होना, feeling of intense happiness and excitement. There could be seen an atmosphere of euphoria at home when the youngest son did well in exams. जब सबसे छोटे बच्चे ने, बेटे ने एग्जाम्स में बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया तो घर के लोग बहुत खुश थे। जब रिजल्ट आया तो एटमॉस्फेयर ऑफ यूफोरिया बन गया, घर में सब बहुत खुश थे एक तरीके से। तो क्या समझे आप? यूलॉजी प्रशंसा करना, यूफोरिया बहुत ज्यादा खुश होना। यूथेनेसिया, एक शब्द आपने सुना होगा, मर्सी किलिंग, मतलब जिसमें आप किसी को मार करके उस पर एहसान करें, एक तरीके से उस पर दया करें। यूथेनेसिया इसी को ही बोलते हैं। यूथेनेसिया में क्या होता है, एक व्यक्ति जो बहुत ज्यादा बीमार होता है, इतना बीमार कि वो कभी भी किसी भी सूरत में सुधरेगा नहीं, तो ऐसा व्यक्ति क्या, क्या चाहता है कि उसे ईश्वर मौत दे दे। आप बूढ़े लोगों को देखिए, जब वो बहुत बीमार होते हैं तो वे ईश्वर से कहते हैं कि हे प्रभु मुझे मौत दे दो, इतना दर्द हो रहा है, मुझे इतनी तकलीफ है, इससे बढ़िया है कि मुझे मौत मिल जाए। वही यूथेनेसिया है, समझ रहे हैं? मर्सी किलिंग, जब आप किसी को मार करके उस पर एक तरीके से एहसान करें, उसको सुख दें एक प्रकार से, समझ रहे हैं? जब वो इतना ज्यादा बीमार हो कि उसकी तबीयत में सुधार ही नहीं होगा तो वो क्या चाहेगा कि वो मर जाए या उसे कोई मार दे। तो वही यूथेनेसिया है। पढ़िए, euthanasia is the practice of killing someone who is very ill.
And will never get better in order to end their suffering. हाँ, वो कभी सुधरेगा नहीं, उसकी तबीयत कभी नहीं सुधरेगी, तो उनके कष्टों को समाप्त करने के लिए मार देना। Usually done at their request और विद their consent. हाँ, प्राय यूथेनेसिया का ये काम उनके निवेदन करने पर जो लोग बीमार होते हैं या उनकी सहमति से किया जाता है। तो मर्सी किलिंग इसको दूसरे शब्दों में कहा जाता है। फिर आखिरी वर्ड है इस Root Word EU का यूफोनी। फोन का मतलब होता है आवाज, फोन का मतलब आवाज होता है। यूफोनी का मतलब है वो आवाज जो प्रिय लगे एक तरीके से। किसी, अ, किसी, अ, सिंगर की आवाज बड़ी अच्छी लगती है ना, यूफोनी है वो। जैसे कोई लोरी आप सुन रहे हो तो अच्छी लगती है ना, यूफोनी है एक तरीके से। Sound pleasing to ear, harmonious succession of words having a pleasant sound, वो आवाज, वो साउंड जो सुंदर लगे, कर्णप्रिय लगे, मधुर लगे। The chants, example देखते हैं। The chants fill the meditation room with the relaxing euphony. Meditation room बोलते हैं योगा करने वाले रूम को, और चैंट्स बोलते हैं उद्घोष को, जैसे कि गायत्री मंत्र चल रहा हो, जैसे कि कोई भी भजन बहुत ही धीमी आवाज में चल रहा हो, तो यूफोनी बनेगा ना एक तरीके से, उसका साउंड अच्छा होगा।
मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने ज़रूर इस वीडियो से कुछ अच्छा सीखा होगा। अगर ये सेशन आपको बेनिफिशियल लगा है तो आप इसे लाइक करें। कमेंट बॉक्स में जाके आप ये बता सकते हैं कि आपने क्या खास इस सेशन से सीखा है। आप चाहें तो इसे अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कर सकते हैं। एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत thank you इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। यूं ही मन लगा के पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Happy learning.